Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. तो आइए स्टार्ट करते हैं कुछ प्रैक्टिस, कुछ बेहतरीन क्वेश्चन की। तो देखिए सबसे पहला ये जो क्वेश्चन है वो है properties of triangle. Okay, properties of triangle के चैप्टर से ही क्वेश्चन आया है। देखिए क्या कह रहा है, कह रहा है in a triangle A B C medians A D and B E are drawn. मतलब आपके पास कोई ट्रायंगल है, तो देखिए मैं ट्रायंगल आपके सामने बना रहा हूँ। कह रहा है कि कोई आपके पास में ट्रायंगल है, ये मैंने अपने एक सामने एक ट्रायंगल मैंने बना लिया है। ओके, कह रहा है in a triangle A B C, A B C जो है ये ए बी सी आप ट्रायंगल ले लीजिए। कह रहा है इस ट्रायंगल ए बी सी में median ए डी, मतलब ए से लेके डी तक की median को आपने ड्रॉ किया है। तो median क्या करती है, दो सामने वाली साइड को, अपोजिट साइड को इक्वल पार्ट में तोड़ती है। और दूसरी जो है median जो है बी ई है। Okay, B E are drawn. A D equals to आपको कितना दिया गया है, फोर। हाँ, तो ये जो ए से लेकर के डी तक की लेंथ है, आपको ए से लेकर के डी तक की लेंथ है, ए डी इक्वल्स टू आपको कितना दिया गया है, फोर दिया गया है। अब कह रहा है D A B, angle D A B equal to six, तो डी ए बी कहाँ पर बन रहा है, ये बन रहा है। ये देखिए ये आपके पास पाई बाई सिक्स मतलब कितने डिग्री है, थर्टी डिग्री है। Okay, and angle A B E, angle A B E कितना है, मतलब ये आपके पास में कितना दिया है, ये आपके पास में दिया हुआ है sixty degree, pi by three. Okay, तो जब ये थर्टी है, ये सिक्सटी है, तो ऑटोमेटिकली ये कितना हो जाएगा, ये आपके पास में नाइन्टी हो जाएगा। ओके, ये थर्टी है, सिक्सटी है, और ये आपके पास में कितना हो जाएगा, नाइन्टी हो जाएगा। अब देखिए कह रहा है then the area of the triangle A B C, हमसे ए बी सी का एरिया पूछा गया है। तो आइए हमें ये निकालना है कि ए बी सी ट्रायंगल का एरिया कितना निकाला गया है। तो देखिए आपके पास है क्या, आपके पास ए डी कितना दिया गया, फोर दिया गया है। आपको पता है कि जो मीडियम के पॉइंट जहां पर आप एक दूसरे को काटते हैं वो क्या होता है, वर्टेक्स होता है, और सॉरी वर्टेक्स नहीं, सेंट्रॉइड होता है। सेंट्रॉइड यानी केंद्रक, और केंद्रक जो होता है वो median को कितने रेशो में डिवाइड करता है, टू रेशो वन में। सो मैं इस तरफ से इस तरफ से ए जी, ए जी निकाल सकता हूँ और जी डी भी निकाल सकता हूँ। ए जी और जी डी भी मैं निकाल सकता हूँ। तो यहाँ से ए जी और जी डी मैं निकाल लेता हूँ, तो ए जी इक्वल टू कितना हो जाएगा, फोर मल्टीप्लाई बाई, ओके ऊपर के दो हिस्से होते हैं तो four into two by three that is equals to eight by three. Okay, ऊपर के हिस्से टू बाई थ्री होते हैं और नीचे का हिस्सा कितना होता है, one by three, one by three यानी कि four into one by three, मतलब जो जी डी आएगा आपका four into one by three that is equals to कितना हो जाएगा, फोर बाई थ्री। तो ये जो ऊपर का हिस्सा आपके पास बन चुका है वो कितना आ चुका है, एट बाई थ्री आ चुका है, और नीचे का हिस्सा जो आ चुका है वो कितना आ चुका है, फोर बाई थ्री आ चुका है। ओके, और अब आपको निकालना है क्या, आपको निकालना है ट्रायंगल ए बी सी का एरिया। आप एक चीज़ देखिए कि कुछ भी करके अगर मेरे पास ए बी डी का एरिया आ जाता है, कुछ भी करके अगर मेरे पास ए बी डी का एरिया आ जाएगा तो ए बी डी के एरिया को डबल यदि मैं कर देता हूँ तो मेरे पास ए बी सी का एरिया आ जाएगा। क्यों? क्योंकि जो ए, आपके पास में जो median होती है वो एरिया को दो इक्वल पार्ट में तोड़ती है। ठीक है, आइए तो इसको सॉल्व करते हैं। देखिए इस पेज पे यहाँ पर मैंने इसका सोल्यूशन बना रखा है। ये ए इतना तो सब कुछ मैंने कर दिया। अब देखिए ट्रायंगल ए बी डी का area, triangle A B D का area, okay, triangle A B D का एरिया हमको निकालना है। तो अगर मेरे पास ट्रायंगल ए बी डी है और ए बी डी में अगर मैं ए डी को बेस मान लूँ, ए डी को क्या मान लूँ, बेस मान लूँ। देखिए ए डी को बेस माना जा सकता है ना, क्यों नहीं माना जा सकता, बिल्कुल मान सकते हैं। ये हमारे पास जो ए डी है, अगर मैं इसको बेस मान लूँ तो इस बेस पर जो हाइट बनेगी वो क्या बनेगी, ये बनेगी। जो हाइट बनेगी वो क्या बनेगी, ये बनेगी। ओके, हाइट क्या बनेगी, बी जी बनेगी। तो ए डी तो मेरे को पता है one upon two, A D तो मुझे पता है ना, ए डी तो दिया गया मेरे पास, ए डी कितना दिया गया मुझे, ए डी फोर दिया गया है। So half four multiply by height कितनी निकालना हमको, बी जी निकालना है। तो मतलब कुल हमें बी जी निकालने के पीछे लगना है। तो आइए देखते हैं बी जी कैसे निकाला जाए। तो हमें बी जी निकालना है। अब बी जी किस ट्रायंगल में निकलेगा, इस ट्रायंगल में निकलेगा। और इस ट्रायंगल में हमें ये चीज़ मालूम है, देखिए क्या मालूम है, एट मालूम है, है ना। तो एट, अब यदि आप 60 डिग्री ले लें या 30 डिग्री ले लें, तो 30 डिग्री के लिए जो बीजी है क्या बन जाएगा, परपेंडिकुलर बन जाएगा। तो मैं लिखता हूँ tan thirty degree is equal to perpendicular upon base, perpendicular upon base. ये तो साइड हाइपोटेनस बन जाएगी because ये 90 के सामने है, तो ये तो हाइपोटेनस बनेगी। परपेंडिकुलर अपॉन बेस, परपेंडिकुलर देखिए कौन बनेगा, एंगल ए के सामने जो परपेंडिकुलर बनेगा बीजी। तो tan thirty degree is equal to perpendicular हो गया बीजी अपॉन बेस कितना है ए जी, और ए जी को हमने क्या ले रखा है, एक्स ले रखा है। ए जी को क्या ले रखा है हमने, एक्स ले रखा है। तो बी जी की वैल्यू अपॉन ए जी, तो tan thirty equal to one by root three, okay. और आपके पास में बी जी कितना है, देखिए आपके पास में बी जी तो आपको फाइंड करना है, this is equal to x, and A G कितना है, आपने अभी ए जी मैंने आपको निकाल के बताया है कि जो ए जी है वो कितना है, एट, एट बाई थ्री है। तो नीचे से ये पलट जाएगा, एट बाई थ्री तो थ्री ऊपर आ जाएगा, मतलब x into three, x into three by eight. तो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई, eight upon three root three, x equal to कितना आ गया, eight upon three root three. अब चलिए एरिया निकालते हैं, area of the triangle A B D equal to half base into height. तो कितना था, one upon two, okay one upon two तो था ही, फोर तो पहले ही मिल गया था ना ए डी, और हाइट अपन ने कितनी निकाल ली है, बी से लेके जी परपेंडिकुलर कितना निकला है, eight upon three root three, eight upon three root three. इसको मैं डार्क कर लेता हूँ थोड़ा सा, वेट कीजिए। हाँ फिर से लिखता हूँ, देखिए वन अपॉन टू, बेस आपके पास कितना है, फोर है, है ना, बेस आपके पास कितना है, ए डी फोर है, और हाइट अपनी कितनी निकली है, eight upon three root three. चलिए मल्टीप्लाई कर दीजिए, तो टू से कितने बार हो गया, टू हो गया, तो ये हो गया एट टू जा sixteen upon three root three. ये किसका एरिया आया है, ये एक पार्ट का एरिया आया है। आपको पता है कि जो median होती ना, एरिया को दो पार्ट में ब्रेक करती है, तो टोटल एरिया के लिए क्या कर दो, इसको डबल कर दो, तो आंसर इसका जो आएगा वो डबल करने पर आ जाएगा sixteen into two upon three root three. तो करेक्ट इसका आंसर कितना आ जाएगा, सिक्सटीन टू जा thirty two by three root three. तो इसका आंसर कितना है, इसका आंसर है thirty two by three root three, इसका करेक्ट आंसर होगा। तो ये बहुत प्यारा सा बेहतर क्वेश्चन है, इसको लगाइए, प्रैक्टिस करिए। Okay done.